वेलकम स्टूडेंट्स, आप सभी का अपने चैनल SKM study के बाद फिर स्वागत है। मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, बहुत ही जोश बहुत होश के साथ हम आपके सामने बहुत ही अच्छी वीडियो लेकर प्रस्तुत हैं और आपको अच्छी तरीके से इसमें समझ में भी आ जाएगा कि हम क्या पढ़ा रहे हैं, आपको क्या जानना है, क्या चीज़ें करनी है। यहाँ पर टॉपिक आपका होगा कि एग्ज़ाम टाइम में English ki copy kaise likhe, ठीक है। तो एग्ज़ाम के समय में आपको copy kaise लिखनी होगी, सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। बस आपको हमारे साथ बने रहने की ज़रूरत है और अच्छी तरीके से सारी चीज़ों को क्लियर कर दिया जाएगा। तो जो भी स्टूडेंट्स हमारे नए जुड़े हैं थोड़ा सा चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, लाइक कर देंगे और शेयर कर देंगे। और हाँ, सबसे महत्वपूर्ण सूचना क्या है मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आपको लास्ट तक बने रहना है हमारे साथ, क्योंकि लास्ट तक आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी मेरे प्यारे स्टूडेंट्स कि आपको क्या चीज़ें हम बता रहे हैं, क्या चीज़ें आपको करनी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है आपके लिए, ठीक है। सबसे पहले आपको copy इस तरीके से मिलेगी, ठीक है। यहाँ पर कुछ लिखा नहीं रहेगा, हम आपको लिखिए यहाँ लिख के इसलिए लाए हैं क्योंकि आपको टाइम कम समय में अच्छी चीज़ बताने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, कम समय में अच्छी चीज़ बताने का प्रयास करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए होने वाली है, ठीक है। देखिए 21 लाख, अब देखिए पहले आपको बड़े थोड़ी चीज़ें आपको बता देते हैं, जो चीज़ें आपके लिए ध्यान है, घबराइए नहीं, आराम से चलिए और अच्छी तरीके से हम आपको बता देंगे। बस आपको घबराना नहीं है, बस हमारे साथ जुड़े रहना है, लास्ट तक बने रहना है और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहो, पानी की तरह बहाते रहो चैनल को, ठीक है। इतना ज़्यादा शेयर कर दो कि सभी बच्चों के पास, जो भी बच्चे इस साल यूपी बोर्ड में English का पेपर देंगे, सभी के पास पहुंच जाए, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आपको, आपके ऊपर ये जिम्मेदारी हम दे रहे हैं कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और जितने भी स्टूडेंट जुड़ेंगे वो चैनल को तुरंत लाइक करके जाएंगे, शेयर करके जाएंगे और कमेंट करके जाएंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, सारी चीज़ों को इसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। सबसे पहले आपको इस तरीके से copy मिलेगी, ठीक है, copy मिलेगी। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे देखना होगा, हमारे यहाँ copy पर यहाँ पे मोहर तो नहीं लगी है, इसलिए लीगल copy नहीं मानी जाएगी, ठीक है। यहाँ पर आपको देख लेना है कि केंद्र व्यवस्थापक की मुहर है या नहीं है, या केंद्र की मुहर है कि नहीं है। अगर आप वहाँ पे देखेंगे तो आपको यहाँ पे मुहर मारी रहेगी, तभी आपको copy वैलिड होगी। अगर मुहर नहीं मारी रहेगी तो हम तो ऐसे ही copy लिए हैं, तो हम भी कर दें कि अगर कोई भी copy लेकर जाए लिख सकता है, तो ऐसा नहीं है। वहाँ पे आपको देख लेना है मुहर मारी है कि नहीं, ठीक है। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि आपको पृष्ठ देख लेना है, पृष्ठ में कितने हमारे पेज हैं, ऊपर जितना पेज दर्शाया गया है कि अंदर भी एक्चुअल में उतने पेज हैं कि नहीं है, तो ये भी आपको वहाँ पर ध्यान देना होगा और मेंशन कर देना है, ठीक है। चलिए, और ये चीज़ें तो इम्पोर्टेंट है ही है। उसके बाद हम आपको बताते हैं, देखिए copy किस क्लास की है उसके बारे में थोड़ा बता देते हैं आपको। ये copy आपकी है इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तर प्रदेश की, ठीक है। तो इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तर प्रदेश ki copy है आपकी। देखिए सबसे पहले copy में क्या लिखना होता है, हम आपको उसके बारे में थोड़ा बताते हैं और थोड़ा समझाने का प्रयास करेंगे। बस आप हमारे साथ बने रहेंगे तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अगर आप बीच में छोड़ कर जाएंगे तो आपको कुछ क्लियर नहीं होगा मेरे प्यारे स्टूडेंट, तब आप कहेंगे कि कुछ चीज़ें समझ में नहीं आया सर, ठीक है।
तो बस आपको लास्ट तक बने रहना का, बस यही करना है कि आपको लास्ट तक बने रहना है, चैनल को शेयर करते रहना, लाइक करते रहना है, पानी की तरह चैनल को एकदम शेयर कर दो, ठीक है। देखिए उसके बाद क्या करेंगे, परीक्षार्थी का अनुक्रमांक। अनुक्रमांक का मतलब क्या होता है कि रोल नंबर, आपके एडमिट कार्ड में अनुक्रमांक और वहाँ पर रोल नंबर भी English में लिखा होगा, ठीक है। तो वहाँ पे आपको देख लेना है अनुक्रमांक हमारा क्या है, ठीक है, अनुक्रमांक हमारा क्या है वहाँ पे देख लेना है। यहाँ पे देखिए कुछ अनुक्रमांक हमने लिख दिया है, आप लोग भी यही अनुक्रमांक लिख मत दीजिएगा, क्योंकि बहुत बच्चे होते हैं ना कि क्या करते हैं कि नकल देखने के चक्कर में अनुक्रमांक वहीं लिख देते हैं। तो जैसे किसी बगल में आपका बच्चा कोई डाल रहा है कि अनुक्रमांक, कोई दोस्त आपका डाल रहा है अनुक्रमांक, वो अपना अनुक्रमांक डाल रहा है तो आप उसी का अनुक्रमांक देख देख के डालने लगे। तो ऐसे आपको नहीं करना है, आपको अपना अनुक्रमांक डालना है। सारी चीज़ों को इसमें डिस्कस करेंगे। बहुत बार ऐसा हो जाता है कि आपको ऐसे copy लिखनी है कि ज़्यादा कम से कम, कम से कम त्रुटि हो इस copy में, जितना कम से कम एरर होगा, त्रुटि होगी, उतनी ही बेहतरीन आपकी copy लगेगी और उतनी ही बेहतरीन आपको नंबर दिया जाएगा। अभी आपको अंदर भी दिखाएंगे, बहुत मज़ा आने वाला। copy देखिए कैसे लिखी जाती है, एक्चुअल में copy को लिखने का तरीका क्या होता है, सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे, ठीक है। देखिए इसमें जैसे लिखा है परीक्षार्थी का अनुक्रमांक, यहाँ पे लिखा है अंकों में, तो यहाँ पे हमें अंकों में लिख देना है, शब्द यहाँ पे यूज करना ही नहीं है, ठीक है। अब देखिए क्या चीज़ें हम आपको बताते हैं। इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तर प्रदेश, ठीक है, यानी कि इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तर प्रदेश। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि परीक्षार्थी उत्तर पुस्तक, उत्तर पुस्तक के किसी भी भाग में अपना नाम मेंशन नहीं करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है आपके लिए। जो भी परीक्षार्थी पेपर दे रहा होगा इसमें अपना नाम मेंशन बिल्कुल भी नहीं करेगा। अगर यहाँ पे आप अपना नाम मेंशन कर देते हैं तो बहुत ही गलत काम करते हैं, ठीक है। अगर आप अपना नाम मेंशन करेंगे तो आपकी copy रिस्टिकेट तक हो सकती है, इसलिए आपको नाम को मेंशन बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पर परीक्षार्थी उत्तर पुस्तक के किसी भाग में अपना नाम न लिखें। उसका देखिए परीक्षार्थी सभी प्रविष्टियां शुद्ध एवं स्पष्ट रूप से स्वयं भरें। जो परीक्षार्थी हैं अपनी प्रविष्टियां यानी सभी प्रविष्टियां जो है शुद्ध एवं स्पष्ट रूप से स्वयं भरें, यानी कि शुद्ध रूप से और स्पष्ट रूप से स्वयं ही भरना होगा आपको, ठीक है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपको जो प्रविष्टियां हैं शुद्ध रूप से और स्पष्ट रूप से स्वयं भरना होगा, ठीक है। अब देखिए हमने अनुक्रमांक बताया था हिंदी में कैसे लिखा जाता है, ऐसे लिखा जाता है। उसके बाद देखिए विषय एवं प्रश्न पत्र संकेतांक। सबसे पहले विषय लिखा लिखेंगे, English लिखेंगे, यहाँ पे कोष्टक में अंग्रेजी भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। और प्रश्न पत्र केवल लिखेंगे। केवल का मतलब क्या होता है कि आप सिर्फ English का ही पेपर इसमें दे रहे हैं। और यहाँ पर कुछ संकेत आपको दिया होगा, जैसे एफ जेड एक्स वाई, तो इस तरीके का जो संकेत होगा आपको संकेत यहाँ पे कोष्टक में लिख देना है। अब संकेत लिखने के बाद क्या करेंगे, अब देखिए परीक्षा, परीक्षा का दिन, परीक्षा का दिन क्या है, शनिवार है, ठीक है, शनिवार आप डाल देंगे।
और यहाँ पर तिथि मेंशन करेंगे दो तारीख तीसरा महीना 2022, ठीक है। और द्वितीय पाली में आपकी पाली, पाली कौन सी आपकी द्वितीय पाली है, इसको भी आपको मेंशन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए केंद्र का नाम यहाँ पे लिखेंगे S J P S inter college Prayagraj, जो भी कॉलेज में जिस केंद्र में आपका पेपर होगा वहाँ पर आपको ये नाम मेंशन करना होगा। हम आप बार बार इसलिए बता रहे हैं, आप अपने ही कॉलेज का नाम डाले जा रहे हैं तो वहाँ पर गलत हो जाएगा। केंद्र का नाम आपको डालना है जहाँ पर आपको पेपर देने जाना है, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब देखिए नीचे वाले जो सेक्शन है इस यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, आपको नहीं करना है। यहाँ पर डायरेक्ट लिखा हुआ है कक्ष निरीक्षक भरें, तो आपको ये नीचे वाला पोर्शन छोड़ देना है। अभी जब कक्ष निरीक्षक जो copy चेक करने आएगा तो वहाँ पर वो चीज़ें मेंशन करेगा और अपने आप को सारी चीज़ें वहाँ पर फिल कर देगा। जैसे कक्ष निरीक्षक क्या फिल करेगा, कक्ष निरीक्षक का पूरा नाम वो स्पष्ट हस्ताक्षर यहाँ पर देना होगा। परीक्षा का पूरा नाम, परीक्षक का पूरा नाम क्या है, ठीक है, एवं स्पष्ट हस्ताक्षर यहाँ पे करना होगा। और परीक्षा कक्ष संख्या यहाँ पे डालनी होगी और परीक्षक संख्या, ठीक है, क्या डालना होगा, परीक्षक संख्या यहाँ पे डालनी होगी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको दिनांक डाल देना है, दिनांक डाल देना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दिनांक भी आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। तो इतनी चीज़ें आपको यहाँ पे कवर पेज पर मिलेंगी भरने के लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये चीज़ें आपको करना बहुत ही आवश्यक है मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, क्योंकि ये चीज़ें आपको कहीं नहीं मिलेगी। और आपके लिए देखिए copy kaise likha जाता है ये जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जितना आपके लिए पढ़ना इंपॉर्टेंट है उससे उससे ज़्यादा जानना आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है copy को हम कैसे लिखें। अगर आप ये जानते रहेंगे copy kaise likhe तो ये चीज़ें आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट हो सकती हैं मेरे प्यारे स्टूडेंट, ठीक है। चलिए अब ये हमारा पृष्ठ का जो कवर का साक्ष्य था वो चीज़ क्लियर हो गई। अब हम अंदर चलते हैं, जो मॉडल पेपर है हमारा उस मॉडल पेपर को थोड़ा सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। सॉल्व करने के साथ साथ हम किस तरीके से लिखेंगे उसके बारे में भी थोड़ा आपको डिस्कस कर देंगे। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट देखिए हमने आपको कई मॉडल पेपर जो है सॉल्व करवाए भी हैं, हमने आपको बताया भी है कि जो मॉडल पेपर में कितनी चीज़ें आती हैं, क्या-क्या चीज़ें नहीं आती हैं, तो सारी चीज़ों को हमने मेंशन करके वीडियोस बनाए हुई हैं। तो आपको प्लेलिस्ट में जाना है, कक्षा बारह की प्लेलिस्ट में जाना है, वहाँ पर आपको देख लेना है कि प्रश्न में क्या-क्या आता है। सेक्शन ए की बात करते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए सेक्शन ए की बात करेंगे पहले। अब देखिए सेक्शन ए की बात करेंगे तो सेक्शन ए में आपका क्या पूछा जाता है, रीडिंग। रीडिंग का पार्ट पूछा जाता है, यानी कि आपको रीडिंग का मतलब क्या होता है, रीड मीन्स क्या होता है, पढ़ना। आपको इसमें पढ़कर जवाब देना होगा, ठीक है। रीडिंग का मतलब क्या होता है, पढ़ना, और इसमें आपको पढ़कर जवाब देना होगा। सेक्शन ए यहाँ पे आपको डाल देना है रीडिंग। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है डालना, क्योंकि अगर आप यहाँ पर डाल देंगे तो एग्जाम में तुरंत फटाक समझ जाएगा बच्चे ने रीडिंग किया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब देखिए अब रीडिंग में आपको कुछ सात आठ कुछ पैसेज दिया रहेगा, ठीक है, एक पैसेज दिया रहेगा, उसको आपको पढ़ना होगा। उस पैसेज को पढ़ेंगे, अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे तो उसके नीचे उससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछेगा। उससे रिलेटेड जब क्वेश्चन पूछेगा तो आपको कुछ क्वेश्चंस का जवाब उस पैसेज में से आपको देना होगा, उस पैराग्राफ में से आपको देना होगा। जैसे कि हमने एक पैराग्राफ लिया था, वहाँ से ये प्रश्न आप इसी तरह हमने आप देखिए कहाँ पे लिखने का तरीका हम आप वहाँ बता रहे हैं, ठीक है। मॉडल पेपर सॉल्व करेंगे तो अलग चीज़ है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ copy लिखने का तरीका हम आपको बताएंगे, copy kaise likhe, आखिर में लिखने का तरीका क्या होता है। हम अच्छी तरीके से साफ सुथरा सारी चीज़ें नीट एंड क्लीन जो हमारी copy है कैसे लिखी जाएगी, तो इसके बारे में थोड़ा हम आपके लिए बात कर रहे हैं और चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। तो ये भी जानना आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट हो जाए। सेक्शन ए की बात करते हैं, रीडिंग। रीडिंग में देखिए आंसर नंबर एक, यानी कि सेक्शन ए में एक, ठीक है। तो एक, अगर एक की बात करेंगे तो इसमें आपको देखो कुछ क्वेश्चन पूछा था, जैसे मान लीजिए कोई पैराग्राफ था, ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था, nutrition science believes in the amount of food you consume not in good और बैड गुड और food, the amount can be measured in terms of portion और साइज ऑफ सर्विंग, ठीक है। तो जैसे आप पहला प्रश्न आपको ये लिख दिए। दूसरा प्रश्न जैसे लिखेंगे, जि-, जितना आपको इसमें पूछा जाए उतना ही आपको लिखना होगा। जैसे दूसरा प्रश्न आपको क्या लिख दिया, expanding wasting, uh, uh, wastings proves that there is a, uh, trend over the years towards consuming larger and larger food portions, ठीक है, ये हो जाएगा। तीसरे नंबर में देखिए, a portion means the amount of food you choose to eat at one time, ठीक है, तो ये आपको लिख देना होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए चौथे नंबर की बात कर लेते हैं। Studies have shown that people eat more when given larger portions and secondary even after eating larger portion in one meal, ठीक है, तो ये आपका चौथा हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, आपको जो क्वेश्चन पूछेगा उन क्वेश्चंस को आंसर देना है आपको और अच्छी तरीके से लिख देना है मेरे प्यारे बच्चों। और देखिए राइटिंग आपको किस तरीके से लिखना होगा, न ज़्यादा, अ, ज़्यादा सटा कर लिखना है, न ज़्यादा पास पास लिखना है, न ज़्यादा दूर दूर लिखना है। मीडियम आपको स्पेस देना है, ठीक है, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब देखिए उसके बाद जो हमारे अक्षर होंगे, वर्ड्स होंगे, ना ज़्यादा बड़े होंगे ना ज़्यादा छोटे, मीडियम साइज के वर्ड भी लिखेंगे, अक्षर को भी लिखेंगे, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब देखिए आंसर नंबर दो की बात करते हैं। आंसर नंबर दो में देखिए इसमें भी आपको इसी तरीके से सारे प्रश्नों को लिखा गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए समझना, ठीक है। अब आंसर नंबर पाँच की बात करेंगे, ठीक है। द वर्ड इज कन्फ्रंटेड, यानी कि, अ, कन्फ्रंटेड, यहाँ पे कुछ क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, पैराग्राफ में इसी तरीके से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सारे आंसर दे दिया जाएगा। द वर्ड इज कंज्यूम्ड, इस तरीके से आपको प्रश्न दे देना है। उसका स्टैंडर्ड आंसर नंबर सेवन, यानी कि टोटल आपको सात प्रश्न आपको पूछे जाएंगे, सातों प्रश्न का आंसर आपको देना होगा। यहाँ पर देखिए हम आपको इसमें भी बताएंगे, जैसे सेक्शन ए आपका समाप्त हो गया तो यहाँ पे आपको नीचे इस तरीके से डॉट कर देना कि यहाँ से क्वेश्चन सेक्शन समाप्त हो गया। अब देखिए अब जो आपका प्रश्न आएगा उस उसको भी आप इसी तरीके से लिखेंगे। क्या करेंगे यहाँ पे, अब आपका आ जाता है सेक्शन बी। हमने आपको बताया कि जैसे आपका सेक्शन ए पूरा समाप्त हो गया तो आपको नए पेज से सेक्शन बी को स्टार्ट करना होगा, ठीक है। और ये चीज़ें आपको अच्छी तरीके से समझ लेना है क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए आप सेक्शन बी की बात करें, सेक्शन बी में क्या आएगा, आर्टिकल राइटिंग आएगा, ठीक है। आर्टिकल राइटिंग में क्या आता है, I am eighteen. I am eighteen आपका कोई आर्टिकल का नाम वहाँ पे दिया था कि I am eighteen पर आप एक आर्टिकल लिख लिए, एक लेख लिखिए, ठीक है। तो इसके लिए थोड़ा आपको लिखना होगा। अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर राइटर का नाम लिखेंगे, ठीक है, जो राइटर आपका लिख रहा है, जैसे बाई नवतेज कोई राइटर है यहाँ पे कुछ लिख रहा है, तो यहाँ पर अपना नाम मेंशन नहीं करना है, कोई भी चीज़ में अपना नाम मेंशन नहीं करना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे आपको पूरी चीज़ें लिखना होगा आर्टिकल में जो जो चीज़ें होती हैं। हमने आर्टिकल बहुत सारे आर्टिकल कराए हैं, आप चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। Reaching milestone in age, for example hitting 1821 silver jubilee और स्वीट 16, ठीक है। अब देखिए is a great birthday to celebrate, it packs all that magical speciality which a normal year doesn't, whether it actually brings along that much more in its stride and still a question for me. Becoming 18 was an awesome feelings, I was eligible to vote. यानी कि 18 में हम क्या होते हैं कि एलिजिबल वोट के लिए क्या होते हैं, एलिजिबल होते हैं। यही सब हमको लिखना होगा, ठीक है। तो सेक्शन बी आपको 150 से 200 250 वर्डों तक में आपको लिखना होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल, क्योंकि यहाँ से आपको 10 नंबर मिलेंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको इसी तरीके से राइटिंग अच्छी तरीके से बैठा कर लिखना होगा, क्योंकि आपको वहाँ पर copy चेक करेगा तो आपको शुद्ध शुद्ध लिखा होना चाहिए, ठीक है। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आपको इस तरीके से copy को लिखनी होगी। तो आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे। और देखिए सबसे पहले महत्वपूर्ण सूचना आपके लिए क्या है कि आपकी जो SKM study आपके लिए बनवा दिया गया है, वहाँ पर जा कर के जो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है वहाँ से डाउनलोड करके आप लोगों को क्या करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा कोर्स को परचेज करना है, ठीक है, और अपनी पढ़ाई को इम्प्रूव करना है। वहाँ पे 95 प्लस की तैयारी आपके लिए कराई जाएगी। तो स्टूडेंट्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, bye bye, take care.